ताकि सबके लिए विजिबल हो। ये देखो, सिंटेक्स के अकॉर्डिंग वाक्य के चार प्रकार होते हैं। Simple, one sec, compound, complex, compound complex. Simple, compound, complex, compound complex. Syntax के हिसाब से वाक्य के चार प्रकार होते हैं, ठीक है। अभी देखो इस चार्ट के हिसाब से देखो समझ में आएगा। दैट इज कि जो simple sentence होता है, साधारण वाक्य होता है, वो, वो सिर्फ और सिर्फ एक इंडिपेंडेंट सेंटेंस होता है। अच्छा, मैं आपको एक बार ये कर देता हूं, आप स्क्रीनशॉट एक बार लेना चाहो पहले स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। थोड़ा सा मैं ये वाला हटा दे रहा हूं, है ना। अभी आप एक स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया, चलो अब देखो simple sentence के साथ क्या होता है कि उसके साथ एक इंडिपेंडेंट सेंटेंस होगा। इंडिपेंडेंट सेंटेंस क्या होता है वो हम लोग आगे जानेंगे, है ना। बट अभी फिलहाल हम लोग समझेंगे कि क्या है, उसका मेन फीचर्स क्या है, है ना। जैसे मोबाइल में यूज करते हैं हर चीज का एक फीचर होता है, फीचर समझो सेंटेंस का। Simple sentence के पास एक इंडिपेंडेंट सेंटेंस होगा। इंडिपेंडेंट का मतलब स्वतंत्र, एक स्वतंत्र वाक्य उसके पास होगा। Compound sentence की बात करें तो इसके पास दो इंडिपेंडेंट सेंटेंस होगा, इसके पास दो इंडिपेंडेंट सेंटेंस होगा, ठीक है। Complex sentence की बात करें तो इसके पास एक इंडिपेंडेंट सेंटेंस होगा और एक डिपेंडेंट सेंटेंस होगा, एक स्वतंत्र वाक्य होगा और एक निर्भर वाक्य। निर्भर वाक्य मतलब कि उसको आगे हम लोग जानेंगे निर्भर वाक्य क्या होता है और स्वतंत्र वाक्य क्या होता है। उसको निर्भर का मतलब क्या होता है, किसी पे आप निर्भर हैं। जैसे आप अगर अपने माता पिता पर निर्भर हैं, है ना, आप खाना किसी भी चीज के लिए, पैसों के लिए, रोज की जो जरूरतें हैं उनके लिए अगर आप अपने माता पिता पर निर्भर हैं तो आप निर्भर हो गए और आप खुद सब कुछ अपने से करते हैं, है ना। जैसे मान लीजिए आप अपने खाने पीने के लिए, अपनी चीजों के लिए आप किसी पर निर्भर नहीं है तो आप स्वतंत्र हैं, है ना। ऐसे स्वतंत्रता के बहुत सारे मायने होते हैं, बट एक छोटा सा एग्जाम्पल था। और स्वतंत्रता और निर्भरता के बहुत सारे मायने हैं, है ना। जैसे कि हर कोई किसी ना किसी चीज पर निर्भर होता है और हर कोई किसी ना किसी चीज में स्वतंत्र होता है, ठीक है। तो वो एक अलग बात है, बट फिलहाल हम लोग एक एग्जाम्पल से समझे कि स्वतंत्र और निर्भर क्या होता है। Compound Complex की बात करें, इसका नाम है Compound Complex। इसके पास दो इंडिपेंडेंट सेंटेंस होगा, एक डिपेंडेंट होगा, ठीक है। आ रही है बात समझ में दोस्तों? अगर हम लोग simple sentence की बात करें तो इसके पास एक स्वतंत्र वाक्य, इंडिपेंडेंट सेंटेंस होगा, ठीक है। दूसरी बात, Compound sentence की बात करें तो इसके पास दो इसके पास दो इंडिपेंडेंट sentence होगा। Complex sentence की बात करें तो इसके पास एक इंडिपेंडेंट होगा और एक डिपेंडेंट sentence होगा। Compound Complex की बात करें तो इसके पास दो इंडिपेंडेंट sentence होगा और एक डिपेंडेंट sentence होगा। ठीक है? ये था चार्ट, इसको समझ लिया? मतलब इसको याद ध्यान में रख लो। इसके बाद हम लोग डिपेंडेंट और को समझेंगे कि स्वतंत्र क्या है, इंडिपेंडेंट क्या है और निर्भर वाक्य क्या है। ठीक है? ये देखो, इंडिपेंडेंट sentence, स्वतंत्र वाक्य क्या है? जैसे कि ही ईट्स, ही ईट्स, वह खाता है, वह खाता है। ठीक है, क्लियर है? वह खाता है तो ये क्या हो गया? एक इंडिपेंडेंट sentence हो गया, इसको किसी और वाक्य की ज़रूरत नहीं है। एग्जाम्पल से समझो डिपेंडेंट को। Because the milk was too cold she warmed in the microwave, she warmed it in the microwave. क्योंकि दूध जो है वो बहुत ठंडा था इसीलिए उसने उसे माइक्रोवेव में गर्म किया। क्योंकि दूध बहुत ठंडा था उसने उसे माइक्रोवेव में गर्म किया। Because the milk was too cold she warmed it in the microwave. ठीक है, अभी यहाँ पे समझो माय माय डियर फ्रेंड, है ना, कि इस वाक्य में एक स्वतंत्र वाक्य है और एक निर्भर वाक्य। जैसे कि यहाँ से यहाँ तक के वाक्य को देखो, because the milk was too cold, क्योंकि दूध बहुत ठंडा था। ये हिंदी का ये वाला वाक्य देखो, क्योंकि दूध बहुत ठंडा था, ये कैसा वाक्य है? ये अधूरा वाक्य आपको लग रहा है? क्योंकि दूध बहुत ठंडा था, क्योंकि दूध बहुत ठंडा था, मतलब इसका मतलब ये है कि वाक्य में कुछ और भी है, वाक्य में कुछ और भी है, क्योंकि दूध बहुत ठंडा था। तो ये एक आपको अधूरा वाक्य नजर आएगा। ये वाक्य आपको लगेगा कि इसके बाद कुछ और होता तो वाक्य कंप्लीट होता। क्योंकि दूध बहुत ठंडा था इसलिए उसने उसे माइक्रोवेव में गर्म किया, इसलिए उसने इसे माइक्रोवेव में गर्म किया। आ रही बात समझ में? ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक का जो वाक्य है ये डिपेंडेंट वाक्य हो गया, ये निर्भर वाक्य हो गया। और ये देखो, उसने उसे दूध, ये वाला वाक्य पढ़ो, उसने उसे माइक्रोवेव में गर्म किया, उसने उसे माइक्रोवेव में गर्म किया, उसने उसे माइक्रोवेव में गर्म किया, बस। और ये वाला वाक्य देखो, ये लगता है कंप्लीट है, छोटा ही वाक्य है बट कंप्लीट है। ठीक है, तो इस वाक्य में क्या हो गया, ये जो पार्ट है ये निर्भर हो गया, सॉरी ये स्वतंत्र हो गया, और ये वाला पार्ट निर्भर हो गया। Because the milk was too cold, मतलब अधूरा है ये वाक्य, मतलब अधूरा है ये वाक्य। आई बात समझ में कि निर्भर क्या है, स्वतंत्र क्या है? ठीक है, क्लियर है? तो चलो अब हम लोग सीधे सीधे जंप करेंगे। अच्छा देखो, इसको फिर से एक्सप्लेन किया कर रहा हूं यहाँ पे। Because the milk was too cold, क्योंकि दूध बहुत ठंडा था। She warmed it in the microwave, तो ये क्या हो गया, डिपेंडेंट हो गया, ये इंडिपेंडेंट हो गया, अभी अभी समझा हम लोगों ने। ठीक है, क्योंकि दूध बहुत ठंडा था उसने उसे माइक्रोवेव में गर्म किया। ये अधूरा वाक्य है, है ना? आधा अधूरा वाक्य है और इसमें वाक्य को देख के ऐसा लगता है कि इसके बाद कुछ और होता तो अच्छा होता, या ये इनकम्प्लीट सा लग रहा है, अधूरा सा लग रहा है। ठीक है, आ रही बात समझ में? चलो देखो, simple sentence, simple sentence के पास क्या होगा? वन इंडिपेंडेंट sentence होगा। क्या होगा? वन इंडिपेंडेंट sentence होगा। ठीक है, ही ईट्स, वह खाता है, एक सिंपल एक नॉर्मल सा वाक्य हो गया। She warmed it in the microwave, वो जो हम लोग एक sentence देख रहे थे वो भी आपका एक निर्भर स्वतंत्र वाक्य हो गया। तो जो इंडिपेंडेंट है, जिसको वाक्य पूरा करने के लिए किसी और वाक्य की जरूरत नहीं है, वो स्वतंत्र है और वही simple है। वो स्वतंत्र है, वो आजाद है, वही simple है। आई बात समझ में? चलो Compound sentence को देखो और इसका एग्जांपल देखो। Compound sentence, इसके पास क्या होगा? दो इंडिपेंडेंट वाक्य होंगे इसके पास। इसके पास क्या होंगे? दो इंडिपेंडेंट sentence होंगे, दो स्वतंत्र वाक्य आपको इसमें मिलेगा। वाक्य देखो, I really need to go to work but I am too sick to drive. मुझे वास्तव में काम पर जाने की जरूरत है, लेकिन मैं इतना बीमार हूं कि मैं गाड़ी नहीं चला सकता, मैं ड्राइव नहीं कर सकता। ठीक है, I really need to go to work but I am too sick to drive. ठीक है, अब देखो, मुझे वास्तव में काम पर जाने की आवश्यकता है, यह एक कंप्लीट वाक्य हो गया, पूरा वाक्य है। But I am too sick to drive, लेकिन मैं ड्राइव करने के लिए बहुत बीमार हूं। ठीक है, तो यहां से यहां तक का वाक्य देखो, I am too sick to drive, I am too sick to drive, मैं इतना बीमार हूं, इसका मतलब ये होता है I am too sick to drive, इसका हिंदी में इतना कंप्लीट मीनिंग ये होता है, मैं इतना बीमार हूं कि मैं ड्राइव नहीं कर सकता, मैं इतना बीमार हूं कि मैं ड्राइव नहीं कर सकता। यह एक स्वतंत्र वाक्य आपको लग रहा है? ठीक है, मुझे काम पर जाने की जरूरत है, I really need to go to work, ये भी एक कंप्लीट sentence लग रहा है, ये भी एक स्वतंत्र वाक्य लग रहा है, है ना? तो दो स्वतंत्र वाक्य जब मिल जाएं तो वो Compound sentence कहलाते हैं, वो Compound sentence कहलाते हैं। क्लियर है? आ रही बात समझ में? तो Compound sentence में क्या है? दो इंडिपेंडेंट sentence मिलेंगे, है ना, दो स्वतंत्र वाक्य मिलेंगे। क्लियर है? चलो देखो नेक्स्ट, अच्छा इसको फिर से एक बार ब्रेक करके समझा रहे हैं, ये देख लो। Compound sentence, I really need to go to work, I am too sick to drive, है ना। बट से क्या किया था, वाक्य को जोड़ा गया था। बट से क्या किया गया था, ये जो बट आपको दिख रहा है, इससे वाक्य को जोड़ा जा रहा है। मुझे वास्तव में काम पर जाने की आवश्यकता है, मैं ड्राइव करने के लिए बहुत बीमार हूं, या मैं इतना बीमार हूं कि मैं गाड़ी नहीं चला सकता, मैं ड्राइव नहीं कर सकता। आ रही बात समझ में? तो compound sentence. ये देखो next, complex sentence. Complex sentence क्या होता है, एक सेकेंड, Complex sentence देखो, Complex sentence में क्या होता है कि वन इंडिपेंडेंट sentence होगा और वन डिपेंडेंट sentence होगा। मतलब कि एक इसके पास एक स्वतंत्र वाक्य होगा और एक इसके पास निर्भर वाक्य होगा। ठीक है, ये देखो, because the milk was too cold she warmed it in the microwave. क्योंकि दूध बहुत ठंडा था उसने उसे माइक्रोवेव में गर्म किया। ठीक है, अब क्योंकि दूध बहुत ठंडा था, इस वाक्य को हम लोग पहले भी देख चुके हैं, है ना। तो इस वाक्य में ये जो पार्ट है ये क्या है, अधूरा वाक्य है। क्योंकि दूध बहुत ठंडा था तो अच्छा, इसलिए उसने गर्म किया, है ना। तो क्योंकि दूध बहुत ठंडा था तो ये हमें एक अधूरा सा वाक्य लगता है। ये हमें लगता है कि इस वाक्य में कुछ और एक आ जाए तो वाक्य थोड़ा सा सुनने में मजा आएगा या पूरा हो जाएगा, उसकी मीनिंग एक अच्छी सी निकल के आएगी। उसने इसे माइक्रोवेव में गर्म किया, इसमें ये इतना जो हिस्सा है ये क्या है, इंडिपेंडेंट sentence है। आ रही है बात समझ में, क्लियर है, है ना। ये देखो यहाँ पे फिर से वही सेम चीज एक्सप्लेनेशन है, है ना, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। ये because the milk was too cold, क्योंकि दूध बहुत ठंडा था, she warmed it in the microwave, उसने उसे माइक्रोवेव में गर्म किया। क्लियर है my dear friend, आ रही है बात समझ में? Complex sentence क्लियर हो गया। Complex sentence के पास क्या होगा, एक डिपेंडेंट होगा और एक इंडिपेंडेंट होगा। ठीक है, इससे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा, Compound पढ़ा। Compound के पास क्या था, दो स्वतंत्र वाक्य थे, दो स्वतंत्र वाक्य थे। ठीक है, नेक्स्ट देखो Compound Complex. Compound Complex, इसके पास दो इंडिपेंडेंट sentence होगा और वन डिपेंडेंट होगा, मतलब दो स्वतंत्र होंगे और एक निर्भर होगा। Two plus one, two plus one, दो स्वतंत्र एक निर्भर। वाक्य ध्यान से देखो, Rita cried when her when her cat got sick but she soon got better, but she soon got better. अपनी बिल्ली के बीमार होने पर रीता रो पड़ी, लेकिन वह जल्द ही ठीक हो गई, लेकिन वह जल्द ही ठीक हो गई। ये देखो, ऐसे अगर हम लोग इसको ब्रेक करें, रीता क्राइड, रीता रो पड़ी, when her cat got sick, जब उसने देखा कि उसकी बिल्ली बीमार हो गई है तो वह रो पड़ी, लेकिन she soon got better, वो लेकिन वो फिर ठीक भी हो गई। ठीक है, लेकिन वो फिर ठीक भी हो गई। आप इसको अच्छे से समझो, डिटेल में, थोड़ा ब्रेक कर करके इसको समझते हैं हम लोग, है ना? Compound complex sentence है two independent one dependent two plus one ठीक है, ये देखो, रीता क्राइड, इस वाक्य को हम लोग ब्रेक कर रहे हैं। रीता रो पड़ी, यह एक स्वतंत्र वाक्य है, रीता रो पड़ी। इसके बाद कुछ और आपको सुनना है इसमें? नहीं, रीता रो पड़ी, बस खत्म। यह एक पूर्ण वाक्य है, कंप्लीट वाक्य। When her cat got sick जब उसकी बिल्ली बीमार हो गई, जब उसकी बिल्ली बीमार हो गई, सुनो, जब उसकी बिल्ली बीमार हो गई, फिर क्या हुआ? मतलब आपके मन में एक तुरंत से एक प्रश्न आएगा। जब कोई अधूरा वाक्य होगा, उसको सुनने के बाद आपके मन में तुरंत से एक प्रश्न आएगा, फिर आगे क्या हुआ? ठीक है, तभी आपको समझना है कि भैया ये तो निर्भर वाक्य है, ये तो डिपेंडेंट है। जब उसकी बिल्ली बीमार हो गई अच्छा जब उसकी बिल्ली बीमार हुई, फिर क्या हुआ? आपका जो मन में जिज्ञासा जगेगा इसके बाद क्या हुआ? तो ऐसे वाक्य क्या होंगे? निर्भर वाक्य होंगे। ठीक है? When her cat got sick but she soon got better लेकिन वह जल्दी ठीक हो गई। लेकिन वह जल्दी ठीक हो गई। वह जल्दी ठीक हो गई, यह एक पूर्ण वाक्य है। इसके बारे में आपको कुछ अच्छा वह जल्दी ठीक हो गई। अच्छा ठीक है। है ना? तो जब आपके सामने कोई स्वतंत्र वाक्य बोलेगा तो आपके मन में कोई जिज्ञासा, कोई क्यूरियोसिटी नहीं आएगी कि फिर आगे बताओ क्या हुआ। ठीक है? तो ये है चीज़ है। तो इसमें क्या मिल गया? दो इंडिपेंडेंट sentence मिल गया, एक डिपेंडेंट मिल गया, टू प्लस वन की कहानी, दो independent, one dependent, compound complex. Clear है? आई बात समझ में? क्लियर हो गया? तो अभी हम लोगों ने क्या देखा? दैट इज़ कि सिंटेक्स के अकॉर्डिंग वाक्य के चार प्रकार हैं। सिंटेक्स के अकॉर्डिंग वाक्य के चार प्रकार हैं, simple, compound, complex and compound complex. One independent, one, इसमें two independent, one independent, one dependent, two plus one, ये वन प्लस वन है ना, ये सिर्फ़ टू, इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, one two one plus one two plus one, one two one plus one two plus one. ठीक है, इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट को भी अच्छे से समझ गए एग्जाम्पल्स के साथ। तो इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट चार्ट है, यही आपको एग्जाम में काम आएगा। तो ये ये वाला जो सेक्शन था स्कूल गोवर्स के लिए, कॉलेज गोवर्स के लिए, जो बेसिकली फाइव टू ट्वेल्थ के बच्चे हैं उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मोस्ट मतलब सबसे ज्यादा, ठीक है, उनको ये एग्जाम में आता ही है।